हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत welcome SanjayguptaClasses में। 19 दिसंबर को गांधी स्मृति व्याख्यान परीक्षा के लिए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह हमने किया है और इसमें से काफ़ी संभावना है कि आपको परीक्षा के अंदर जो प्रश्न आएंगे उनमें से कुछ प्रश्न यहाँ से आपको मिले। और गांधी जी की जो आत्मकथा है सत्य के साथ मेरे प्रयोग, उसके पांच भाग हैं। पांचों भागों से हमने अलग-अलग वीडियोस बनाए हैं और उनसे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। और इसमें आपकी जो तैयारी है, हमारी कोशिश ये रहेगी कि हमारे वीडियोज़ से आपकी तैयारी को एक नया आयाम मिले। और क्योंकि ये किताब कई जगह उपलब्ध भी नहीं हो पा रही है, इसलिए बच्चों को ज़्यादा परेशानी नहीं हो। जहाँ किताब उपलब्ध नहीं हो पा रही है वो बच्चे हमारे वीडियो से काफ़ी कुछ अपनी तैयारी कर सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी का जन्म कब हुआ था? तो हम सभी जानते हैं 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को महात्मा गांधी का जन्म हुआ। और 2 अक्टूबर को अहिंसा दिवस भी मनाया जाता है, संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा घोषित है अहिंसा दिवस, क्योंकि गांधी जी के जीवन का मूल मंत्र था अहिंसा। और उसके बाद में गांधी जी की माता कौन थी? मोहनदास करमचंद गांधी उनका पूरा नाम था। तो गांधी जी की माता का नाम था पुतली बाई और उनके पिता का नाम करमचंद गांधी। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, गांधी जी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो गांधी जी के राजनीतिक गुरु जब गांधी जी भारत आए तो उनको सर्वाधिक जो प्रभावित किया वो गोपाल कृष्ण गोखले, जो नरम दल के नेता थे, गांधी जी के राजनीतिक गुरु थे। गांधी जी को उन्होंने सलाह दी कि किसी भी पार्टी में शामिल होने से पहले, किसी भी आंदोलन का भाग बनने से पहले वो भारत का दौरा करें। तो गांधी जी ने एक लंबी भारत की यात्रा की और उससे उन्होंने भारत को जाना। गांधी जी ने पहली बार सत्याग्रह का प्रयोग कहाँ किया? तो गांधी जी ने पहली बार सत्याग्रह का प्रयोग भारत में चंपारण में किया। चंपारण में हम जानते हैं कि नील की खेती की तीन कठिया पद्धति प्रचलित थी। तीन कठिया यानी 20 में से तीन हिस्सों पर नील की खेती की जाती थी। अंग्रेज जो बागान मालिक थे वो नील की खेती करवाते थे और नील की खेती से उनके किसान जो हैं उनके खेत बंजर हो गए और उनका शोषण था वो। और <clears throat> जब किसानों ने नील की खेती करने से मना किया तो अंग्रेज़ बागान मालिकों ने उनका शोषण शुरू कर दिया, उनके साथ मारपीट शुरू कर दी और यहीं से नील की खेती के विरुद्ध चंपारण किसान आंदोलन शुरू हुआ। भारत में गांधी जी ने पहला सत्याग्रह का प्रयोग कहाँ किया? तो चंपारण में किया। चंपारण बिहार में है। महात्मा गांधी दक्षिणी अफ्रीका से कब लौटे थे? 1915 जनवरी 1915 में महात्मा गांधी दक्षिणी अफ्रीका से लौटे थे। अठारह सौ तिरानवे में महात्मा गांधी वहाँ जो व्यापारी है अब्दुल्ला, उसके न्योतों के ऊपर एक केस के सिलसिले में अफ्रीका गए और वहाँ की जो रंग भेद नीति है उसके विरुद्ध इतने सक्रिय हो गए कि 1914 में जा कर के वो वहाँ से फ्री हुए और 1915 जनवरी में भारत लौटे। किस आंदोलन के साथ महात्मा गांधी ने राजनीति में पदार्पण किया? तो वही क्वेश्चन फिर से आ रहा है कि इसको यूँ भी हम पढ़ सकते हैं कि पहला आंदोलन या पहली जो सत्याग्रह का प्रयोग जिससे महात्मा गांधी ने भारतीय राजनीति में प्रवेश किया तो चंपारण है। चंपारण बिहार में है। राजकुमार राजकुमार शुक्ल जो हैं गांधी जी को लेके गए थे। चंपारण संघर्ष के दौरान महात्मा गांधी के साथ कौन-कौन शामिल थे? तो इसमें चंपारण संघर्ष के दौरान गांधी जी के साथ में सरदार वल्लभ भाई पटेल नहीं थे, राजेंद्र प्रसाद और नारायण सिंह। राजेंद्र प्रसाद हमारे पहले राष्ट्रपति। गांधी जी किस कृषक आंदोलन से संबंधित थे? चंपारण से थे, खेड़ा, खेड़ा से संबंधित था। बारदोली, बारदोली में हम जानते हैं कि सरदार पटेल जो हैं उन्होंने बारदोली किसान आंदोलन का नेतृत्व किया और सरदार पटेल को सरदार की उपाधि इसी आंदोलन से मिली थी। तो इसका सही जो जवाब है वो चंपारण और खेड़ा हो जाएगा। गांधी जी ने पहली बार भूख हड़ताल किसमें की, कौन से आंदोलन में की? तो भूख हड़ताल जो है अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन हुआ था, जहां पर मिल मजदूरों ने प्लेग बोनस को लेकर के और एक हड़ताल की थी और गांधी जी ने इसी दौरान मिल मालिकों पर दबाव बनाने के लिए कि प्लेग बोनस जो है वो मजदूरों का जारी रखा जाना चाहिए, इसके लिए वहाँ पर भूख हड़ताल की थी। गांधी जी ने किस कानून को काला कानून कहा था? तो रोलेट एक्ट, क्योंकि रोलेट एक्ट बिना दलील बिना वकील वाला कानून था जिसमें सरकार किसी को भी राजद्रोह के केवल शक के आधार पर जेल में बंद कर सकती थी। गांधी जी ने इसे काला कानून कहा। महात्मा गांधी ने किस आंदोलन में मार्च 1919 में धरने पर बैठे थे? तो मार्च 1919 के अंदर रोलेट एक्ट के विरुद्ध हड़ताल की थी। 1919 में गांधी जी ने सत्याग्रह सभा का आयोजन किसके विरोध में किया था? रोलेट एक्ट के विरोध में किया था। गांधी जी को महात्मा कहकर किसने पुकारा? तो गांधी जी को सर्वप्रथम महात्मा रविंद्रनाथ टैगोर ने कहा। उसके बाद में गांधी जी अफ्रीका कितने वर्ष रहे? तो उन्नीस सौ तिरानवे में गए थे और जो <clears throat> sorry अठारह सौ तिरानवे में गए थे और 1914 तक वहाँ रहे 1915 में वापस आए। तो आंसर हो जाएगा 21 वर्ष। गांधी जी को किस रेलवे स्टेशन पर दक्षिण अफ्रीका में ट्रेन से फेंका गया था? तो गांधी जी जब डरबन से प्रिटोरिया की यात्रा कर रहे थे तो उस दौरान उन्हें पीटर मारिजबर्ग स्टेशन पर उन्हें उतार दिया गया था ट्रेन से, क्योंकि रंग भेद नीति थी और वहाँ पर जो उनके पास हालांकि प्रथम श्रेणी का टिकट था, लेकिन उनका जो सहयात्री था वो यूरोपीय था, अंग्रेज था, और उसने आपत्ति की कि मेरे साथ एक जो काला व्यक्ति है वो क्यों बैठ सकता है, और शिकायत करने पर टीटी ने गांधी जी को ट्रेन से उतार दिया। महात्मा गांधी ने अपना पहला भाषण इन्होंने वाराणसी में दिया था कांग्रेस के अधिवेशन में। और गांधी जी सच्चे समर्थक किसके थे? तो गांधी जी ने हमेशा कुटीर उद्योगों का समर्थन किया था, तो गांधी जी कुटीर उद्योगों के समर्थक थे। उसके बाद में निम्नलिखित में से किस आंदोलन का नेतृत्व महात्मा गांधी ने नहीं किया? भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व किया, सविनय अवज्ञा आंदोलन का भी नेतृत्व किया, असहयोग आंदोलन का भी नेतृत्व किया। स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व महात्मा गांधी ने नहीं किया, क्योंकि महात्मा गांधी भारतीय राजनीति में प्रवेश करते हैं 1915 के बाद में, और ये 1905 का है। गुजरात में साबरमती आश्रम की स्थापना गांधी ने कब, कब की? 1917 में की। इसके अलावा अपने को ध्यान रखना है कि गांधी जी ने दक्षिण अफ्रीका में भी फिनिक्स आश्रम और टोलस्टॉय आश्रम की स्थापना की थी। कौन से गोलमेज सम्मेलन में महात्मा गांधी जी ने भाग लिया? तो महात्मा गांधी जी ने इरविन समझौते के बाद में द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया और गोलमेज सम्मेलन असफल रहा, इसलिए तृतीय गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस शामिल नहीं हुई। गांधी जी किसकी रचनाओं से प्रभावित थे? तो गांधी जी लियो टॉलस्टॉय की रचना से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। गांधी जी टॉलस्टॉय की प्रसिद्ध किताब है वार एंड पीस, उससे गांधी जी के ऊपर भरपूर असर पड़ा। सत्याग्रह शब्द का निर्माण किसने किया? तो महात्मा गांधी ने किया। सत्य के प्रति आग्रह इसका शाब्दिक अर्थ है। गांधी जी से दक्षिण अफ्रीका में मिलने के लिए कौन गए? गोपाल कृष्ण गोखले गए थे। तो क्योंकि महात्मा गांधी वहाँ पर काफ़ी लोकप्रिय हो गए थे तो उनसे मिलने के लिए गोपाल कृष्ण गोखले गए थे। गोपाल कृष्ण गोखले को गांधी जी ने अपना राजनीतिक गुरु भी माना है। महात्मा गांधी कांग्रेस के किस अधिवेशन में अध्यक्ष चुने गए? तो कर्नाटक के बेलगांव में जो सम्मेलन हुआ था 1924 में, वहाँ पर गांधी जी अध्यक्ष चुने गए और एकमात्र अधिवेशन है वो। महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा? सुभाष चंद्र बोस ने कहा। सुभाष चंद्र बोस ने जब बर्लिन रेडियो पे अपना संबोधन दिया तो उन्होंने कहा, O the father of our nation, यानी कि हमारे राष्ट्र के पिता। गांधी जी खादी को किसका प्रतीक मानते थे? तो गांधी जी आर्थिक स्वतंत्रता का प्रतीक मानते थे खादी को, क्योंकि खादी जो है वो ग्राम स्वरोजगार पे आधारित थी और इसमें कारखानों की भूमिका नहीं होती है, तो इसे आर्थिक स्वतंत्रता का प्रतीक माना गांधी जी ने। गांधी जी ने किस आंदोलन को समर्थन दिया? अस्पृश्यता के विरुद्ध थे गांधी जी, तो इस अस्पृश्यता के विरुद्ध, अनटचेबिलिटी के विरुद्ध जो आंदोलन था उसका गांधी जी ने समर्थन किया। उसके बाद में है अंग्रेजों के विरुद्ध गांधी जी का प्रसिद्ध आंदोलन भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में शुरू हुआ। वह अमेरिकी प्रशासक जो भारत छोड़ो आंदोलन के समय गांधी जी के साथ था, लुइस फिशर थे, उन्होंने गांधी जी के ऊपर इनकी एक आत्मकथा भी लिखी है। करो या मरो का नारा गांधी जी ने दिया भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान। गांधी जी ने 1930 में दांडी मार्च का आयोजन किसके विरुद्ध किया? तो 1930 में जो दांडी मार्च या नमक यात्रा शुरू हुई थी गुजरात के दांडी नामक स्थान से, तो नमक के ऊपर टैक्स लगाने के विरुद्ध ये यात्रा शुरू की थी गांधी जी ने, जो 6 अप्रैल को ख़त्म हुई थी। उसके बाद में नमक कानून तोड़ने के लिए गांधी जी के द्वारा कौन सा आंदोलन चलाया गया? तो उसी आंदोलन को सविनय अवज्ञा आंदोलन कहा जाता है। गांधी जी ने अपनी दांडी यात्रा को कहाँ से प्रारंभ किया था? तो साबरमती आश्रम से प्रारंभ किया था दांडी यात्रा को। दांडी मार्च में गांधी जी के साथ कौन था? तो वेब मिलर गांधी जी के साथ इस यात्रा में शामिल थे। गांधी इरविन समझौता कब लागू हुआ? 5 मार्च 1931 को। और उसके बाद में गांधी जी सेकंड गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए गए। असहयोग आंदोलन को क्यों निलंबित किया गया? क्योंकि फरवरी में चोरा चोरी में हिंसक घटना हुई, भीड़ ने कुछ पुलिसकर्मियों को थाने में बंद करके जिंदा जला दिया। उसके बाद में 20 सितंबर 1932 को यरवदा जेल में महात्मा गांधी ने आमरण अनशन किसके विरोध में किया? तो रैमजे मैकडोनाल्ड ने सांप्रदायिक अवार्ड पारित किया था और उसके अनुसार जो पृथक निर्वाचन प्रणाली शुरू की थी दलितों के लिए, उसके विरोध में गांधी जी ने आमरण अनशन शुरू किया था यरवदा जेल में। जब 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत ने आज़ादी का जश्न मनाया, तब गांधी जी कहाँ थे? गांधी जी उस समय कोलकाता में थे, क्योंकि कोलकाता में हिंदू और मुसलमानों के भीषण दंगे चल रहे थे और गांधी जी उसी को शांत कराने के लिए कोलकाता गए हुए थे। महात्मा गांधी की हत्या कब हुई? तो हम सभी जानते हैं 30 जनवरी 1948 नाथूराम गोडसे ने गोली मार करके शाम को पाँच बज के चौदह मिनट पे गांधी जी की हत्या कर दी। उस समय वे बिरला हाउस में एक प्रार्थना सभा में भाग लेने के लिए जा रहे थे। माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ के लेखक महात्मा गांधी। इसके अलावा हिंद स्वराज, जो रस्किन की पुस्तक है अनटू द लास्ट, उसी का हिंदी अनुवाद किया गांधी जी ने हिंद स्वराज के नाम से। यंग इंडिया, हरिजन, नवजीवन पत्रिकाओं का संपादन किसने किया? गांधी जी ने किया। इसके अलावा गांधी जी ने इंडियन ओपिनियन नामक एक पत्रिका का प्रकाशन किया था दक्षिण अफ्रीका के अंदर। महात्मा गांधी ने हिंद स्वराज पुस्तक की रचना की थी जब वो यात्रा कर रहे थे, इंग्लैंड <clears throat> England से दक्षिण अफ्रीका की यात्रा कर रहे थे, तब उन्होंने इस पुस्तक का अनुवाद किया था। दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी द्वारा पत्रिका का नाम जो उन्होंने प्रकाशित की थी, इंडियन ओपिनियन। वर्ष 1932 में अखिल भारतीय हरिजन संघ के संस्थापक तो महात्मा गांधी अखिल भारतीय हरिजन संघ में विशेष तौर से अस्पृश्यता को दूर करने का प्रयास किया गया। किसने सुझाव दिया था कि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को समाप्त किया जाए? तो महात्मा गांधी ने इसका जवाब दिया, जो है प्रस्ताव किया था कि क्योंकि कांग्रेस का जो गठन है वो आज़ादी के लिए किया गया था और अब इसका राजनीतिक लाभ न लिया जाए। गांधी जी की मृत्यु पर किसने कहा था कि हमारे जीवन से प्रकाश चला गया है? नेहरू जी ने कहा था। गांधी जी के पसंदीदा भजन वैष्णव जन तो ते ही कहिए, पीर पराई जाने रे, तो नरसिंह मेहता गांधी जी का प्रिय भजन। 2 अक्टूबर महात्मा गांधी का जन्मदिन अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मनाया जाता है अहिंसा दिवस के रूप में। फिनिक्स फॉर्म की स्थापना गांधी जी ने की थी, टोलेस्टॉय फॉर्म की भी स्थापना गांधी जी ने की थी। किसे ब्रिटिश सरकार द्वारा केसर ए हिंद की उपाधि से सम्मानित किया गया? तो महात्मा गांधी को सम्मानित किया गया। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान गांधी जी ने ब्रिटिश सेना में लोगों को भर्ती होने के लिए प्रेरित किया और इसके उपलक्ष्य में या इसके लिए उन्हें केसर हिंद की उपाधि से सम्मानित किया गया। और केसर हिंद की उपाधि गांधी जी ने जब असहयोग आंदोलन शुरू हुआ तो उन्होंने इसे लौटा दी। महात्मा गांधी को सविनय अवज्ञा आंदोलन की प्रेरणा किससे प्राप्त हुई? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन की प्रेरणा डेविड थोरो ने प्राप्त हुई। दांडी मार्च के दौरान रघुपति राघव राजा राम के संगीतकार कौन थे? तो विष्णु दिगंबर पलुस्कर दक्षिण भारत के महाराष्ट्र के प्रसिद्ध संगीतज्ञ रहे हैं। महात्मा गांधी को अर्धनग्न फकीर जब ये द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए लंदन गए थे तो उस समय जो प्रधानमंत्री थे विंस्टन चर्चिल, <clears throat> उन्होंने इन्हें अर्धनग्न फकीर की संज्ञा दी थी। महात्मा गांधी फ़िल्म में गांधी की भूमिका किसने निभाई? तो बेन किंग्सले, रिचर्ड एटनबेरो ने तो ये फ़िल्म को बनाया था और बेन किंग्सले ने गांधी जी की भूमिका को निभाया था और इस फ़िल्म को ऑस्कर पुरस्कार से सम्मानित किया गया। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना पंडित मदन मोहन मालवीय जी ने 1916 में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। तो ये कुछ प्रश्न हैं जो हमने कुछ प्रश्न इनमें से experiment with the truth Gandhi ji की जो आत्मकथा है और कुछ प्रश्न महत्वपूर्ण हमें लगे तो उनको हमने शामिल किया। और इसका ये पार्ट वन है तो ऐसे एक सीरीज़ है हमारी और उसमें हम ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस हैं उनको कवर करने की कोशिश करेंगे। आप इन क्वेश्चनों को बार बार रिपीट करें जिससे कि आपका 19 तारीख तक कंप्लीट मटेरियल तैयार हो जाए। वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।